आज कैसलेट का ग्लास है इसमें हम लोग पहले भी कई कर चुके हैं देरे देरे आपकी मैचुरिटी बढ़ती ही चरी जा रही होगी इसमें यह और बढ़ेगी सारे ही कुश्चन प्रिवियर से इस पेपर के होते हैं इसलिए आप देखेंगे कि डाटा एक दूसरे के लिए बना होता है सिर्फ एक overall look, macro look लेने से आपको एडिया हो जाता है कि उसका structure क्या होगा और फिर micro होगी उसके अंदर भुशते हैं कि आखिर उसमें क्या डाटा और उनकी बीच क्या relation दिया होगा है आईए देखते हैं समझ में आगया कि टोटल जो है वो 600 प्लेर्स हैं मेल फिमेल दो भाग में हैं और जो स्पोर्ट्स हैं वो चार तरह के खिलते हैं तो ये structure नजराता है और अब हम दो फिर से बढ़ते हैं कि ठीक है ठीक है there are 600 प्लेर्स in all who are participating in four different events like athletics, table tennis, cocoa and long tennis हो गया the ratio of male to female players is 11 is to 4 11 is to 4 ratio को जहां तक संबब हो mentally calculate करने के लिए आना चाहिए male 11 तो female 4 तो total 15 15 नहीं 600, 1 नहीं 40, 1 नहीं 40, 1 नहीं 40, 11 नहीं कितना 4 40 and 4 नहीं कितना 1 60 समझ में आरा मनों कैसे कर रहा है male 11 है तो female 4 है तो total 15 है 15 नहीं 600 है यह 40 टाइम्स है इसलिए सब के सब 40 टाइम्स हो आ 4 40 A B into 40, 116 यह समझ गया लेकिन जब समझने लगेंगे तो इस calculation को मनमे करने लगेंगे जैसा कि वहाँ पर महने किया समझ गया आगे बढ़िये 30% of the female players, 30% of the female players, मने 48, are participating in athletics, athletics, यानी 48, 10% of the female players are participating in table tennis, 10% of the female players participating in table tennis, 16, okay the remaining female players are participating in kho-kho and lawn tennis in the ratio 1 is to 3 kho-kho and lawn tennis 1 is to 3 के ratio में तो remaining कितने बच्छे तो remaining देखिए 2 इधर देदीजिए 12 इधर देदीजिए 12 इधर देदीजिए तो 60, 60 हटा दीजिए और बागी बचा 4 less कर दीए 96 यानी total 96 बचे उन दोनों में नहीं समझे एसल में हम लम को 48 और 16 को add करके 160 में less कर देना था अब सोचे इसको add करें तो 60 plus 4 क्यों न बना लें और 60 अगर less कर दें तो ऐसा क्यों न हो जाए तो ऐसा क्यों न हो जाए और यह सब कुछ मन में क्यों न हो जाए 96 समझ में आ गया ठीक है कौन है 96 वो female players है जो की खोखो और lawn tennis में से संबन देत हैं और वो वो समझे अगर यह खोखो वाले 1 है तो lawn tennis वाले 3 है तो total 4 है 4 न होगे 96 हो तो यह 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 24 times हुआ 24 times हुआ 24 times हुआ 24 times हुआ देखे 24 times हुआ यानि होखो में 24 हुए और 72 लॉन टैनिस में हुए अब इसका कोई काम नहीं है जितना होना था हो गया यह समझ गया इसके बाद आगे यह यह जो चार खेल से समझ देता हैं पोसे उसमें एधंटिक्स वर्शस अदर्स दिया हुए यानि तीनों को एक साथ ले देजी अथिलेटिक्स वर्शस अदर्स अथलेटिक्स वर्शस अधर्स अध्यम्दी पर रेशियो क्या आता है 3 is to 5 यानि एथलेटिक्स में अगर 3 है तो अदस में 5 है तो टोटल 8 है 8 न होकर 440 है तो 1 न होकर क्या है 55 टाइमस कटेगा 4 बाद 4 बनने से कटेगा हंटे 10 तो 55 तो 3 न होके क्या हुए 5 न होके क्या हुए 3 न होके 55 टाइमस बोले तो 165 हुए और ये भी 55 टाइमस बोले तो 5 इंटो 55 275 हुए ठेक है तो कहने का मतलब क्या हुआ 165 यहां है और ये तीनों मिला करके 275 है ऐसा यहां से पता चलता है थोड़ी दर के लिए लिखते हैं हम लोग ठेक है यह समझे है 4% of those male players of those male players who are not participating in athletics who are not participating in athletics यानि 275 इसका 4% 1% 2.75 इसका डबल हुआ 5.5 और उसका डबल हुआ 11 4% मतलब 11 male players who are not participating in athletics are participating in lawn tennis 11 देखी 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 are in lawn tennis समझ आ रहा है कि नहीं ठीक है lawn tennis remaining male players remaining क्या बचे ये दोनो remaining male players are participating in double tennis and khorphu double tennis and khorphu तो remaining कितना बचा 264 in the ratio 5 इस तो 3 5 इस तो 3 तो total हुआ 8 8 means this 33 times तो ये भी 33 times ये भी 33 times into 33 का मतलब 165 और ये भी into 33 का मतलब 99 5 का मतलब क्या हुआ table tennis table tennis का मतलब this is 165 and khorphu उसके बाद khorphu 3 का मतलब क्या हुआ 99 ये एक बार देख लीजे कि आपको समझ में आया या नहीं जो information है उसके आहार पर ये table बना total हम लोग कर सकते हैं लेकिन अभी तक जरुवत नहीं है जरुवत होगी तो करेंगे नहीं होगी तो शायद न करें ठीक है अब हम लोग question पर चलेंगे first question है what is the ratio of male players participating in long tennis male players participating in long tennis 11 ठीक है क्योंकि ratio 2 के बीच होता है तो बोले 11 to the female players participating in table tennis female players participating in table tennis तो इसमें कुछ खास नहीं था data solve ने के बाद फिर एक्टम इस पस्ट है इन दोनों data के बीच में ratio पुछा गया था second second what is the total number of players both males and females together participating in table tennis and athletics together table tennis में male female जितने है ये total और एथेलेटिक्स में male female जितने हैं उनका total इनका sum कर लें इनका sum कर लें और add कर दें तो कितना आएगा ये question में कहा गया है ठीक है है कोई दिक्रत नहीं है अगर आँम दोंको अच्छा लगता है तो sum कर लेते हैं अच्छा लगीगा तो sum कर लेंगे भाई मुझे तो अच्छा नहीं लगर रहा है s मैं इस डाटो को बताता हूं, थोड़ा फास्ट करता हूं, समझने का प्रयास किजिए, अरे 165 का डबल ये तो 330 होता है, तू इधर दिये 50 हुआ तो 280 होता है और 14 तू 394 होता है, हुआ की नहीं, बुलिए, नहीं समझे, 165 and 165, 330 होता है, तू इसको दे दिये तो 50 हो गया, तो 330 and 50, 380 होता है, और 2 इसको दे दिये तो 14 बचा था ना, तो ब्लास 14, 94 होता है, 394. इसको देना पड़ेगा, मैं कहता हूं जो करने मां अच्छा लगेगा, वो न करूंगा, मुझे अच्छा नहीं लग रहा तो मैं कैसा करूं भई, कैसे करूं, ऐसे अच्छा लग रहा तो क्यों न करूंगा, ठीक है? What is the ratio of the female players participating in lawn tennis, female players participating in lawn tennis, 72, 72, to those participating in table tennis, to those participating in table tennis, यही तो है, 8 से 9 बार में और 8 से 2 बार में, 9 बार में, 9 बार में, 9 बार में, 9 बार में, ठीक है, ठीक है, देखिए, Okay, answer, आई हम लो फोर्थ question क्यों चलते हैं, What is the difference between, difference, दो के भी difference, difference between the male players participating in kho-kho, male players participating in kho-kho, या तो इक्छा हो तो लिख लेजिए, ना हो तो छोड़ देजिए, and the female players participating in lawn tennis, 24, a lawn tennis, 72, 72 से 100 होता, 28 जादा होता, 27, 27, हरी तो दिखाई जेता, 27, या समझ में रहा है, ठीक है, What is the difference, 27? Last, what is the total number of female players who are participating in athletics and kho-kho together, athletics, athletics and kho-kho together, 24 and 48, किसी किसी को लगेगा, एक ठो 24, दो ठो 24, तीन ठो 24, तो 72 से, ऐसा नहीं लगेगा, तो 2 इसको लेके से इसको देदेंगे, 50 and 22 तो को देंगे, 72 से, ठीक है, इसमें जो कुछ भी था, table form करने से संब्दित था, बाकी जो questions थे, उसमें कुछ खास नहीं था, हाँ, एक जगर एक question था, जिसमें कि आपको संब धंग से करना था, फिर भी मेरा ख्याल है आपका practice हुआ होगा और इसी तरह से हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे, all the best.